स्वागत है आपका फिर से gyanpeeth institute में। अब हम बात करने जा रहे हैं UP SPECIAL, और इससे बाहर आपके एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन नहीं आएगा क्योंकि हम बहुत ही संपूर्णता में इसको कंप्लीट कर रहे हैं। ठीक है, हर टॉपिक को पूरी गहनता के साथ कर रहे हैं। यहाँ पर अगर हम देखें तो एक नाम है धन सिंह गुर्जर, बहुत महत्वपूर्ण है, इस समय बहुत चर्चा में भी है, तो इस समय इनका नाम पूछना बहुत ही ज़्यादा संभावना है कि इनका, इनसे संबंधित कोई ना कोई प्रश्न आपके एग्जाम में आ जाए। धन सिंह गुर्जर, ये नाम इसलिए महत्वपूर्ण है, एक तो हमें ऐतिहासिक महत्व पता होना चाहिए, दूसरा करंट की भी बातें पता होना चाहिए। ऐतिहासिक महत्व क्या है? अठारह सौ सत्तावन चमक उठी सन सत्तावन में वो तलवार पुरानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। रानी झांसी को कौन नहीं जानता, सभी जानते हैं, लेकिन कुछ ऐसे व्यक्ति हैं जो कहीं ना कहीं गुम हो गए हैं या बहुत कम लोग उनको जान पा रहे हैं। तो उद्देश्य यही होता है कि हम सब लोग उनको जान पाएं, आम जनता भी उनको जान पाए, वो भी देश के नायक हैं। और अगर सही पूछा जाए तो धन सिंह गुर्जर वो एक कोतवाल थे, और कोतवाल थे यानी कि अंग्रेजी हुकूमत में थे, अंग्रेजी से जो सेना थी उनका साथ देने के लिए ही जो अंग्रेज थे उन्होंने उम्मीद की होगी, क्योंकि वो उन्हीं की सैलरी थी, उन्हीं के साथ में कार्य कर रहे थे, कोतवाल थे। लेकिन इन्होंने जिस तरह से देशभक्ति दिखाई थी, अगर हम ये कहें कि क्रांति की शुरुआत इनके बिना संभव ही नहीं थी, या इन्होंने ही 10 मई अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत की थी, तो कोई गलत नहीं होगा, बिल्कुल सही बात है ये। इन्होंने वो साहसिक कार्य किया जो करने के लिए 10 बार लोग सोचेंगे, क्योंकि इन्हें पता था कि ऐसा करने के बाद मैं जीवित नहीं बचूंगा। सबसे पहले तो कोतवाल होने के नाते इन्होंने सभी पुलिसकर्मियों को आदेश दिया था, जिन्हें, जिनको उन्हें लगा कि ये तो ब्रिटेन, ब्रिटेन सरकार के <coughs> पूरी तरह से चापलूस हैं या उन्हीं के साथ ही देने वाले हैं, उन्हीं के साथ रहेंगे, भारतीयता या राष्ट्रीयता की कोई भावना इनके हाथ में, इनके दिल में है ही नहीं। तो उन्होंने सबसे पहले तो उनको आदेश दिया कि सभी पुलिसकर्मी अंदर चले जाएं और अपने बैरक में रहें। सबसे पहले ये आदेश दिया था। उसके बाद में उनको बंद करवा दिया था, उनका गेट बंद करवा दिया और जेल तोड़वाकर जितने भी, जो जेल में बंद कैदी थे उनको बाहर कर दिया, जिससे वो भी इस आंदोलन में शामिल हो सकें, और खुद आंदोलन में ये शामिल हुए। इस तरह से 10 मई अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति का सूत्रपात हुआ, जो क्रांति प्रारंभ हुई, वो धन सिंह गुर्जर के द्वारा ही शुरू की गई थी, जो हमें पता होना चाहिए। हमारे देश के नायक हैं, हमारे पहली स्वतंत्रता संग्राम के नायक धन सिंह गुर्जर। ये मेरठ से संबंधित हैं और बाद में आपको पता है अंग्रेजों ने इनको पकड़ा और फांसी पर लटकाया, ये तो होना ही था और ये उन्हें पता भी था।
He is, he is credited with starting the revolution from Meerut. यानी कि अगर हम बात करें जो मेरठ की क्रांति हुई थी, मेरठ की क्रांति की शुरुआत इनके द्वारा ही की गई थी 10 मई अठारह सौ सत्तावन। ठीक है, यानी कि मेरठ की जो क्रांति हो रही है इसमें इनका महत्वपूर्ण योगदान है, इसमें किसी भी तरह का संदेह नहीं है। उस समय ये कोतवाल थे, मेरठ के कोतवाल थे। The British arrested him and hanged him, ये तो आपको पता है चौराहे पर फिर इनको फांसी लगा दी गई। लेकिन अब हमें ये, ये जुलाई में ही, बहुत ज़्यादा समय नहीं है, मई की बात है ना, जुलाई में इनको फांसी हो गई, जुलाई अठारह सौ सत्तावन में ही। लेकिन अब हमारे जो करंट से संबंधित बातें भी हैं, अभी चर्चा में भी हैं, एक बात तो ये पता होना चाहिए, अभी हाल ही में, अभी की बात है, ज़्यादा एक महीने पुरानी की बात होगी, हाल ही में जगदीप धनखड़ जी के द्वारा इनकी प्रतिमा का अनावरण किया गया। ठीक है, यानी कि अभी आपसे पूछा जाता है कि भाई ये कहाँ किया गया, मेरठ में किया गया। किनका? शहीद कोतवाल धन सिंह गुर्जर, इनकी प्रतिमा का अनावरण किया गया। दूसरी बात आपको पता होना चाहिए कि अच्छा ये लिखा हुआ है ग्यारह मार्च दो हज़ार तेईस को ही, यानी कितनी ज़्यादा पुरानी बात नहीं, एक दो महीने पुरानी बात है। अब यहां पर देखो, कोतवाल धन सिंह गुर्जर पुलिस प्रशिक्षण विद्यालय मेरठ। अब यहां पर आपको यह भी पता होना चाहिए कि जो पुलिस प्रशिक्षण विद्यालय है, जो हम बोलते हैं ना पीटीसी, पीटीसी बोलते हैं ना, police training, police training college करके बोला जाता है। तो यहां पर अगर आपसे पूछा जाता है कि जो मेरठ का पुलिस ट्रेनिंग सेंटर है, मेरठ के पुलिस ट्रेनिंग सेंटर का नाम किनके नाम पर रखा गया है, तो ये है, यहाँ देख सकते हो आप, कोतवाल धन सिंह गुर्जर। तो कोतवाल धन सिंह गुर्जर, ये आपको नाम पता होना चाहिए। अब आप समझ गए होंगे कि UP SPECIAL में आज क्या डिस्कस होने वाला है। UP SPECIAL में डिस्कस होने वाला है यूपी के उन नायकों के बारे में आपको बताया जाएगा जो एग्जाम में आपसे पूछे जाएंगे, कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश से वो जुड़े हुए हैं, उनके बारे में आपको बताया जाएगा। कहीं ना कहीं वो हमारे स्वतंत्रता संग्राम से जुड़े हुए हैं, चाहे वो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से जुड़े हों, चाहे वो हमारे देश की जो कई इतिहासकार मानते हैं कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति पहला स्वतंत्रता संग्राम नहीं था, जो बाद में क्रांति हुई थी वो स्वतंत्रता संग्राम मानते हैं। तो किसी ना किसी रूप में हमारी स्वतंत्रता को दिलाने में, हमारी स्वतंत्रता जो संग्राम है उसमें शामिल होने में जो शामिल रहे उत्तर प्रदेश के वीर युवा हों या जिस स्तर पर भी उन्होंने अपना सहयोग दिया हो, वो सब मैं इसमें शामिल करूंगा। ठीक है, तो पहला नाम आपको याद होना चाहिए धन सिंह गुर्जर। ठीक है, दूसरा नाम है वक्त खान। अब कुछ बातें ऐसी हैं जिनके बारे में हम पहले ही पढ़ चुके हैं, तो अब UP SPECIAL में कौन सी बात एक्स्ट्रा ध्यान रखनी है वो ही लिखी है वो मैंने केवल। तो अब आपको पता होना चाहिए वक्त खां, क्या आप इसको पढ़ नहीं चुके हो पहले वक्त खां को? यस, हमने वक्त खां को पहले ही पढ़ा है। और वक्त खां को हमने याद होगा कि जो हमारी क्रांति हुई थी, तो जब जब दिल्ली की तरफ कूच की थी लाल किले में, तो यहाँ आपको पता होना चाहिए इसका जो नेतृत्व किया था, क्योंकि आपको ये तो जानकारी है जो बहादुर शाह जफर है वो बहुत बूढ़ा हो चुका था, तो उसने वक्त खां को ही ये जिम्मेदारी सौंपी थी। तो वक्त खां आपको पता होना चाहिए, वक्त खां बिजनौर से दिल्ली गए थे। तो इनकी अगर हम बात किए हैं तो इनका किस जिले से संबंध रहा है, तो बिजनौर। अगर आपसे पूछे वक्त खां उत्तर प्रदेश के किस स्थान से संबंधित हैं, तो बिजनौर से संबंधित हैं। उत्तर प्रदेश के किस स्थान से संबंधित हैं, बिजनौर से संबंधित हैं। नाना साहेब, तो नाना साहेब क्या थे, ये मराठा पेशवा बाजीराव सेकंड के दत्तक पुत्र जिनको बोलते हैं, एडप्टेड इनके चाइल्ड थे, एडप्टेड सन थे। तो अगर आपसे पूछे इनके दत्तक पुत्र कौन थे, नाना साहेब। अब आपको पता है डलहौजी की हड़प नीति, डलहौजी की हड़प नीति के तहत जो दत्तक पुत्र हैं उनको किसी भी तरह का उत्तराधिकार नहीं दिया जाएगा। तो यहाँ पर इनकी पेंशन रोक दी गई और ये अपने पेंशन के लिए परेशान थे। देखो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति खत्म होने की एक वजह यह भी थी कि लोग ज़्यादातर अपने अपने स्वार्थ में लगे हुए थे, ठीक है, कोई सेंट्रलाइज पावर यहाँ पर नहीं थी, ठीक है, विघटन था लोगों में, राष्ट्रीय भावना की कमी थी। सैनिक जिनको जो ज़्यादा पैसा देता था उधर चले जाते थे, उनके यहाँ राष्ट्रीय, उनके अंदर कोई राष्ट्रीय भावना नहीं थी, ठीक है, इस तरह की जो चीज़ें हैं। और सबसे बड़ी बात है कि घटना शुरू कैसे होती है, ये हम अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय सब देख चुके हैं। तो यहाँ पर एक हमें ये पता होना चाहिए, नाना साहिब से संबंधित ये बाजीराव सेकंड के दत्तक पुत्र थे। धोंदू पंत इनका वास्तविक नाम धोंदू पंत था, धोंदू पंत को इन्होंने एडप्ट किया था, तो धोंदू पंत नाना साहिब के नाम से जाने गए। इसके अलावा इनका जो क्षेत्र रहा था वो कानपुर रहा था, ये भी हमें पता होना चाहिए। दूसरा, ही वेंट टू नेपाल, जब ब्रिटिश ने इनको रिकैप्चर कर लिया था तो ये नेपाल चले गए। लेकिन आपको पता होना चाहिए इनके संबंध में दो लोग, एक तो आपको पता होना चाहिए तात्या टोपे, जो इनके कमांडर इन चीफ थे, ठीक है, सैन्य कमांडर थे, सैन्य कमांडर, एक तो तात्या टोपे पता होना चाहिए और एक अजीमुल्ला खां, अजीमुल्ला, अजीमुल्ला खां ये इनके सलाहकार थे। तात्या टोपे का वास्तविक नाम क्या, रामचंद्र पांडुरंग, चलो मैं लिख ही देता हूं, रामचंद्र पांडुरंग, ठीक है, इनका वास्तविक नाम था रामचंद्र पांडुरंग और इनका था धोंदू पंत। तात्या टोपे इनके सैन्य कमांडर थे, अजीमुल्ला खां इनके सलाहकार थे। इतनी बात तो आपको बिल्कुल पता ही होना चाहिए, ठीक है। हाँ, अगला देखते हैं तात्या टोपे, इनके बारे में दो बातें और जान लेते हैं। तात्या टोपे के बारे में, तात्या टोपे, भाई एक तो इनका नाम मैं लिख चुका हूँ, रामचंद्र पांडुरंग था, ठीक है, Ramchandra Pandurang Tope. Nana Saheb associate and commander, ये भी बता चुका हूँ, ये इनके बारे में हो चुकी हैं। जब नाना साहेब नेपाल चले गए थे, जब अंग्रेजों ने ये क्षेत्र रिकैप्चर कर लिया था तो नाना साहेब नेपाल चले गए थे। जब नाना साहेब नेपाल चले गए थे तब ये रानी लक्ष्मीबाई के साथ में ग्वालियर में चले गए थे। ग्वालियर में इन्होंने अपनी स्थिति मजबूत की थी। रानी लक्ष्मीबाई का सहाय इन्होंने काफ़ी साथ दिया था। देखो, रानी लक्ष्मीबाई का साथ देने वाले तात्या टोपे और झलकारी बाई का नाम अगर आपने सुना हो, उनकी जो शक्ल है काफ़ी हद तक रानी लक्ष्मीबाई से मिलती थी। उन्होंने अंग्रेजों को धोखा दिया था रानी को बचाने में और खुद प्राणों की आहुति दे दी, ठीक है। ऐसे भी देखो आप समझते हो कितना समर्पण भाव रहता है। तो यहाँ पे तात्या टोपे ने इनका साथ दिया था। On the information of Samant Mansingh of Scindia. देखो सिंधिया का सामंत था और उसने दोस्ती कर ली थी, दोस्ती तात्या टोपे से की थी। लेकिन कहते हैं ना कि यहाँ पर सिंधिया, सिंधिया अगर जैसे कैनिन ने बोला था कि अगर सिंधिया हमारा साथ नहीं देते तो रानी लक्ष्मीबाई वो कहर बरपा रही थी कि हमें अपना बिस्तर गोल करना पड़ जाता। आप सोचो, सिंधिया ने रानी लक्ष्मीबाई के विरोध में अंग्रेजों का साथ दिया। अगर सिंधिया साथ नहीं दे रहे होते, कैनिन के शब्द हैं ये, मेरे शब्द नहीं है, तो हमें अपना बिस्तर गोल करके भाग जाना पड़ता। यानी कि ये था रानी लक्ष्मीबाई का। और आप यूरेज के शब्द सुनो, यहाँ सोई हुई ये महिला सभी विद्रोहियों में अकेली मर्द है। कितनी बड़ी बात है, सभी विद्रोहियों में अकेली मर्द है, ये ह्यूरोज ने बोला था। इतना प्रभावित हुआ था वो इनकी वीरता से। तो यहाँ पर आपको पता होना चाहिए, अगर आपसे पूछे कि रानी लक्ष्मीबाई की जो रानी लक्ष्मीबाई की मृत्यु कहाँ पर हुई थी, ग्वालियर में हुई थी, ठीक है, इनकी कब्र ग्वालियर में ही है। और अगर इनके जन्म की बात की जाए रानी लक्ष्मीबाई की, तो इनके बचपन का मणिकर्ण का था, मनु भी बोलते थे, और वाराणसी में इनका जन्म हुआ था। और अगर हम बात करें तात्या टोपे का, तो इनकी डेट 1859 में हो गई। अंग्रेज इनको पकड़ नहीं पाते किसी भी हालत में, लेकिन मान सिंह जो इनका दोस्त बन गया था, उन्होंने अंग्रेजों को इन्फॉर्मेशन दे दी और अंग्रेजों ने न जाने कितने लोगों को फांसी पर चढ़ा दिया नकली तात्या टोपे को, ठीक है। वो तात्या टोपे असली थे ही नहीं है, लेकिन अंग्रेज जब असली तात्या टोप को पकड़ रहे थे तो उन्होंने पूरे शहर में घुमाया था, बीच चौराहे पे फांसी लगाई थी। बेगम हजरत महल की बात करें तो ये वाजिद अली शाह की वाइफ थी और ये अवध के लास्ट नवाब थे। इनको महक परी के नाम से भी जाना जाता है, ये आप जानते हो, इनको महक परी के नाम से भी जाना जाता है। अवध, बेगम ऑफ अवध भी जाना जाता है। अगर आपसे पूछे अठारह सौ सत्तावन, ये देख चुके हैं हम इतनी बात तो, ठीक है। और जो बरजिस कादिर करके इनका बेटा था, अल्पायु था, उसको इन्होंने नवाब बनाकर खुद यहाँ पर सत्ता संभाली थी।
After the British occupied Awadh he took refuge in Nepal. ये भी नेपाल चली गई और वहीं पर इनकी डेथ हो गई। रानी लक्ष्मीबाई, इनके बचपन का नाम मणिकर्णिका था। इनका जन्म वाराणसी में हुआ था। इनकी मृत्यु ग्वालियर में हुई थी। ह्यूरेज का एक स्टेटमेंट बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, यहाँ सोई हुई ये महिला सभी विद्रोहियों में अकेली मर्द है। तो रानी लक्ष्मीबाई के बारे में आपको इतनी बातें पता होना चाहिए, रानी लक्ष्मीबाई, ठीक है। एक तो मृत्यु, जन्म वाराणसी, मृत्यु ग्वालियर, ठीक है। इसके अलावा ह्यूरेज, ह्यूरोज का मतलब क्या है? ह्यूरेज ने जो इनका अंतिम मुकाबला ह्यूरोज का ह्यूरोज के साथ हुआ था, दमन करता ह्यूरोज था, ठीक है। ह्यूरोज ने ही बोला था कि ये सोई हुई महिला सभी विद्रोही में अकेली मर्द है, ठीक है। तो ये हमें पता होना चाहिए। इनकी जो शादी हुई थी वो गंगाधर राव, झांसी के राजा, राजा कौन थे? गंगाधर राव। इतनी बात आपको पता होना चाहिए। She was the only man among the rebels. अगला है मंगल पांडे। तो मंगल पांडे साहब के बारे में हमने सब कुछ आपको पहले ही बता रखा है, लेकिन दो बातें अब आप यहाँ पे भी देख लो। पहली बात तो ये कि नग नागवा, नागवा करके बोलते हैं, नागवा, नागवा बलिया, बलिया के रहने वाले थे। भाई बलिया का नाम आपको पता होना चाहिए क्योंकि चित्तू पांडे भी बलिया के ही थे, शेर बलिया इनको बोला जाता है, जिन्होंने पैरेलल गवर्नमेंट चलाई थी। तो अगर आपसे पूछे मंगल पांडे का संबंध किस जिले से? उत्तर प्रदेश के बलिया से। सबसे पूर्वी जिला उत्तर प्रदेश का कौन सा है? बलिया। सबसे दक्षिणी जिला कौन सा है? सोनभद्र। सबसे उत्तरी जिला सहारनपुर। और अगर हम बात करें सबसे पश्चिमी जिला तो शामली है। सोनभद्र अकेला ऐसा जिला है जो चार राज्यों से सीमा बना रहा है, छत्तीसगढ़, बिहार, झारखंड और मध्य प्रदेश। चौंतीसवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री के सिपाही थे, ये मैंने आपको बताया था, इन्फेंट्री भी याद रखना। He was hanged on eight April 1857, अठारह सौ सत्तावन, आठ अप्रैल अठारह सौ सत्तावन पर ये फांसी पर लटकाए गए थे, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। हाँ बिल्कुल। अगला देखते हैं खान बहादुर खान, ये बरेली से संबंधित थे। अगर आपसे पूछे खान बहादुर खान कहाँ के थे, ये बरेली से थे। और वक्त खान कहाँ के थे? बिजनौर से। और ये रोहिल्ला थे, रोहिल्ला, और इन्होंने सभी रोहिल्ला को इकट्ठा करके विद्रोह किया था। After being defeated fled to Nepal and took refuge. ये नेपाल चले गए थे, जब पराजित हुए थे उसके बाद में कहाँ चले गए थे? Nepal. With the help of some local citizen in Nepal, 82 year के ये व्यक्ति थे जिनको ब्रिटिशर ने पकड़ लिया था और इनको फांसी पर चढ़ा दिया था। ये बरेली लाए गए और यहाँ पर कोतवाली के सामने इन पे फांसी पर चढ़ाए, चढ़ा दिया गया था। तो एक तो ये ध्यान रखना आपको, बरेली नेपाल से पकड़े गए, पकड़कर कोतवाली के सामने बरेली में, कोतवाली के सामने फांसी पर लटका दिया गया। ठीक है, ये दो तीन बातें आपको पता होना चाहिए। मुख्य रूप से ये किस जिले से जुड़े थे UP SPECIAL में, तो आपको पता होना चाहिए। ठीक है, ये बरेली से खान बहादुर खान मैच करने को आ सकता है। फिर मौलवी लियाकत अली, ये लियाकत अली जी के बारे में हमने बहुत कुछ बताया है, जन जन के नेता, बनारस में भी इन्होंने नेतृत्व किया था, मुख्य रूप से प्रयागराज में किया था, यहाँ पर भी इन्होंने अपनी सरकार चलाई थी। तो ये महागांव प्रयागराज, इनका संबंध महागांव प्रयागराज या मेहगांव करके पूछा जाता है, महागांव, ये प्रयागराज, ये इनका जन्म स्थान है। तो अगर आपसे पूछे मौलवी लियाकत अली का जन्म स्थान कहाँ पर है, प्रयागराज में। He work to rule by making Khusro Bagh headquarter, इन्होंने जो मुख्यालय बनाया था अपना, जहाँ पर इन्होंने सरकार चलाई थी, तो मुख्यालय खुसरो बाग में बनाया था, खुसरो बाग, खुसरो बाग, ठीक है। But after few days under the leadership और नील, जो दमन करता था वो कौन था, कर्नल नील था। नील ने दमन कर दिया था और इसने इस किले को फिर से कैप्चर कर लिया, खुसरो बाग को। कोर्ट इन मुंबई, इनको मुंबई में पकड़ा गया, ये भी ध्यान रखना है। और 1873 में इनको काले पानी की सजा हुई थी, जहां पर इनकी मृत्यु हो गई थी। तो ये 1873 में इनकी मृत्यु हुई थी, मुंबई से इनको पकड़कर। ठीक है, तो अगर आपसे पूछे मौलवी लियाकत अली को कहां से पकड़ा गया था, मुंबई से। 1873 में सजा, इनको काले पानी की सजा के तहत ही इनकी मृत्यु हो जाती है वहां पर, ठीक है, जे, जेल में ही। अगर आपसे पूछे, जनरली क्वेश्चन यही पूछा जाता है कि किन क्रांतिकारी का संबंध किस जगह से है, ठीक है, इतनी बात है। और किन से इनका संबंध रहा है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से। अगला है मौलवी अहमदुल्ला, ये कट्टर दुश्मन बोले जाते हैं अंग्रेजों के, अहमदुल्ला। इनके ऊपर पचास हजार का इनाम था उस समय, पचास हजार का इनाम। तो आपसे ये वैसे तो तमिलनाडु से आए थे यहाँ पर, लेकिन इनका मुख्य क्षेत्र जो फैजाबाद वाला क्षेत्र है वो इनका रहा था। अगर आपसे पूछे कि बताओ मौलवी अहमदुल्ला का संबंध किससे रहा था, तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से था। अंग्रेजों के दांत खट्टे करने के लिए जाने गए, अंग्रेजों के कट्टर दुश्मन इनको बोला जाता था। इनके ऊपर अंग्रेजों ने पचास हजार का इनाम रखा हुआ था। ठीक है, after the British occupied Lucknow he kept changing him. हाँ, ये छुप छुप कर जो है ना ब्रिटिश आर्मी शाहजहांपुर में ये इन्होंने छुप छुप कर अंग्रेजों को काफ़ी परेशान किया था। इसी समय अंग्रेजों ने इनके ऊपर पचास हज़ार का इनाम लगाया। तो यहाँ पर इनका जो मुख्य क्षेत्र था वो अवधि था।
यानी कि वही क्षेत्र जो महकपरी का था, बेगम ऑफ अवध का था, है, खास करके फैजाबाद, ठीक है। बाद में इन्होंने शाहजहांपुर में भी, जब ये इधर से आ, क्या हुआ था, जब ऑक्यूपाई कर लिया गया लखनऊ, ये वाला क्षेत्र जब अंग्रेजों ने ऑक्यूपाई कर लिया, तो ये छुप छुप कर अलग अलग जगह शाहजहांपुर में अंग्रेजों को चकमा देते रहे। अजीमुल्ला खां के बारे में मैं बता चुका हूं क्या कि ये पटकपुर नियर कानपुर के निकट इनका जन्म स्थान है और ये सलाहकार थे, नाना साहिब धोंडू पंत के सलाहकार थे। ही वॉज द, अच्छा ये आपको पता ही चल गया अब सारी बातें, बस इनकी जो मृत्यु है वो कानपुर के निकट ही हुई थी, अहिरनामा में। इतना ही काफ़ी है क्योंकि इससे ज़्यादा चीज़ें नहीं पूछी जाती। अजीमुल्ला आपके नाना साहिब के सलाहकार, ठीक है, नाना साहिब के सलाहकार, सलाहकार, कानपुर से इनका संबंध, इससे ज़्यादा कुछ नहीं पूछा जाएगा। ऐसी इतनी बात यहाँ पर है। अंग्रेजों के कट्टर दुश्मन इसमें किसको बोला जाता था? अहमदुल्ला को, जिनके ऊपर पचास हजार का इनाम था अहमदुल्ला। इन्होंने कहाँ छुप छुप कर अंग्रेजों को परेशान किया था? शाहजहांपुर में। इनका मुख्य क्षेत्र अवध रहा था, लेकिन जब अवध इन्होंने कैप्चर कर लिया था उस समय। राजा देवी सिंह, देवी सिंह, तो राजा देवी सिंह का संबंध किससे? राया मथुरा। और इसको पूरी मान्यता दी थी बहादुर शाह जफर ने, पूरी तरह से इनको मान्यता दी थी, ठीक है। वैसे ही बहादुर शाह जफर तो बहुत कमज़ोर रह गया था ना, लेकिन पूरी तरह से भाई जो क्रांतिकारियों ने अपना मुगल सम्राट माना था बहादुर शाह जफर को ही फिर माना था। तो यहाँ पर राया, राया आप जानते होंगे मथुरा की एक तहसील है, जो उसके आसपास रहते होंगे उनको पता होगा राज राया। तो राया मथुरा में ही एक तहसील है, मथुरा से बहुत थोड़ा पहले ही पड़ता है, उसके बाद मथुरा शुरू हो जाता है। तो राया यानी मथुरा में he was officially declared the king of Mathura by Bahadur Shah Zafar. ये तो मैंने यहाँ पर आपको बता ही दिया, बस इतना काफ़ी है। देवी सिंह आपसे पूछा जाएगा, मैं आपको फिर बता रहा हूँ, यहाँ पर फैक्ट केवल उतना ही कर लो जो आपके एग्जाम की ज़रूरत है। जरूरत केवल इतना है किस क्रांतिकारी का संबंध किससे रहा है, तो इतना जान लो ये राजा देवी सिंह है, इन्होंने जो अपना क्षेत्र बनाया था वो मथुरा वाला राया का क्षेत्र से उनका संबंध रहा था, ठीक है। दूसरा है कदम सिंह, तो ये जो है ना किंग ऑफ परीक्षित, परीक्षितगढ़ एंड मवाना, ये परीक्षितगढ़ और मवाना ये मेरठ में ही है। इनका संबंध जो परीक्षित, परीक्षितगढ़ और मवाना, ठीक है, ये मेरठ के पास ही है, तो मेरठ के आसपास का क्षेत्र इनका रहा था। तो कदम सिंह, तो कदम सिंह का यहीं पर रहा था। दूसरा राव उमराव सिंह भाटी, ये आपके बुलंदशहर और गौतम बुद्ध नगर से, भाटी के नाम से देखो भाटी ज़्यादातर आपको उधर ही दिखते हैं। तो जो हमारा गौतम बुद्ध नगर है, गौतम बुद्ध नगर और बुलंदशहर शहर, बुलंदशहर और गौतम बुद्ध नगर, आपको पता होना चाहिए बुलंदशहर जिले में ही उत्तर प्रदेश का एकमात्र परमाणु संयंत्र है नरौरा, वो बुलंदशहर जिले में है और वो संभल जिले की सीमा में ही आता है नरौरा, ठीक है, जैसी संभल जिला और बदायूं जिले की सीमा पर आता है।
झलकारी बाई, मैंने आपको बताया था झलकारी बाई ये वास्तव में बिल्कुल धोखा खा जाता था आदमी। ये रानी लक्ष्मीबाई की हम शक्ल थी, उनकी तरह लगती थी और वैसी कपड़े पहन लेती थी तो अंग्रेज बिल्कुल धोखा खा जाते थे। इन्होंने अंग्रेजों से कई ऐसे मौके आए थे जिसमें अंग्रेजों से चूक हुई कि हाँ ये लक्ष्मीबाई है, और अंततः एक ऐसा अंग्रेजों ने मतलब एक इस तरह का दाव चला कि जिसमें झलकारी बाई की मृत्यु हो जाती है, लेकिन उस समय अंग्रेज समझ रहे थे कि रानी लक्ष्मीबाई को हमने मार दिया, लेकिन इस तरह से अपने प्राणों की आहुति देकर उन्होंने लक्ष्मीबाई को बचाया था। तो झलकारी बाई आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये दुर्गा दल, दुर्गा दल आपसे पूछा जा सकता है कि जो रानी लक्ष्मीबाई का दुर्गा दल की कमांडर इन चीफ कौन थी, ऐसे क्वेश्चन भी आ सकते हैं। तो झलकारी बाई। लाल प्रताप सिंह का संबंध किससे था? लाल प्रताप सिंह ये कालंकार रॉयल फैमिली से थे, ठीक है, और he lead the army of Awadh against the British, ठीक है। ये भी मतलब हमारे जो लाल प्रताप सिंह है ये भी अवध के क्षेत्र से जुड़े हुए थे और इन्होंने भी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में हिस्सा लिया था, ठीक है, अवध से संबंधित हो गए। धन सिंह गुर्जर, इनके बारे में ऑलरेडी बता चुका हूं, ठीक है, ऑलरेडी डिस्कस, सबसे पहले यही बताया था हमने, तो इसमें और तो कुछ है, है नहीं ऐसा। बंधु सिंह, इनका संबंध गोरखपुर से था, बंधु सिंह का संबंध गोरखपुर से था। हालांकि जो ज़्यादा महत्वपूर्ण नाम है, अक्सर ऐसा होता है कि उन्हीं से संबंधित क्वेश्चन होते हैं, लेकिन कई बार ऐसे भी नाम पूछ लेते हैं, ठीक है, तो एक बार इसको देख लो। लेकिन अब ये बहुत महत्वपूर्ण नाम आया आपके सामने, आचार्य नरेंद्र देव। तो आपसे पूछा जा सकता है, बहुत महत्वपूर्ण नाम है आचार्य नरेंद्र देव। अगर आपसे पूछा जाता है, इनके नाम से एक कृषि विश्वविद्यालय भी है। अगर आपसे पूछा जाता है कि इनका संबंध किस जिले से है, उत्तर प्रदेश के सीतापुर से, ये उत्तर प्रदेश के सीतापुर से हैं। One of the founder of Congress Socialist Party, ये भी आपको ध्यान रखना है। कांग्रेस की जो समाजवादी पार्टी है या कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी, ऐसा लिखा जा सकता है, कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी पूछा जा सकता है, ये कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी से जुड़े थे, यस, ये इनके फाउंडर मेंबर्स में से एक थे। Participate in freedom struggle been associated with Congress, यानी कांग्रेस के समय पर जो पार्टिसिपेशन किया था, यानी ऑब्वियस सी बात है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से कोई मतलब नहीं था, ये बाद के नेता थे। इसके अलावा असफुद्दौला, आसफ, आस, अशफाक उल्ला खां, सॉरी अशफाक उल्ला खां, आपको पता है ये शाहजहांपुर से इनका जन्म हुआ था, अशफाक उल्ला खां। और बाकी तो हमने सब कुछ बता रखा है, इनको फांसी को लेकर और जितने भी चीज़ें हैं वो सब ऑलरेडी बता रखे, तो उनको रिपीट नहीं कर रहा हूं मैं। लेकिन हाँ, आपको ये पता होना चाहिए उत्तर प्रदेश के शाहजहांपुर से इनका संबंध था। आसफ अली का संबंध सिहोरा, सिहोरा बिजनौर से था। He become the first ambassador of India in America. America में भारत के पहले एम्बेसडर रहे थे सिहोरा, सिहोरा में इनका जन्म था। आसफ अली भारत के पहले अमेरिका में एम्बेसडर रहे थे।
He fought the case in favour of Bhagat Singh and his campaigns. इन्होंने भगत सिंह और जो भी इनके सहयोगी थे उनका केस लड़ा था आसफ अली ने, इसलिए आसफ अली का नाम जाना जाता है। उत्तर प्रदेश से संबंधित थे, बिजनौर से। अगला चित्तू पांडे, इनको कौन नहीं जानता, ठीक है। ये रट्टू चक विलेज, ठीक है, रत्तू चक विलेज है बलिया में, ठीक है, या रत्तू चक इस तरह से पूछा जाता है, रत्तू चक या चाक, रत्तू चाक गांव, ये रत्तू चाक गांव कहाँ का है? बलिया का है। तो अगर आपसे पूछे चित्तू पांडे का जन्म कहाँ हुआ था, बलिया में हुआ था। अगर आपको इस, इनके गांव का भी नाम याद रखना है तो वो भी कर सकते हो, ठीक है। शेरे बलिया इनको बोला जाता था और 1946 में इनकी मृत्यु हो गई। इनकी समानांतर सरकार बनी थी, ये फैक्ट मैं पहले से बता चुका हूं, इतनी बात आपको ध्यान रखनी है। अगला है गणेश शंकर विद्यार्थी। आपको पता होना चाहिए उत्तर प्रदेश में अगर पूछा जाए गणेश शंकर विद्यार्थी मेडिकल कॉलेज कहां पर है, इन्हीं के नाम पर यह मेडिकल कॉलेज है और ये कानपुर में है। गणेश शंकर विद्यार्थी मेडिकल कॉलेज कानपुर में है, ठीक है। तो आपको ये पता होना चाहिए गणेश शंकर विद्यार्थी मेडिकल कॉलेज, गणेश शंकर विद्यार्थी मेडिकल कॉलेज ये कहां पर है? ये कानपुर में है। गणेश शंकर विद्यार्थी मेडिकल कॉलेज कहां पर है? कानपुर में है। अच्छा, एक मैगजीन होती थी या एक पत्र निकलता था प्रताप, ये बहुत ज्यादा पूछा जाता है कि प्रताप पत्र कौन निकालता था? गणेश शंकर विद्यार्थी। इनका संबंध कानपुर से है। तो प्रयागराज में इनका जन्म हुआ था, लेकिन ये कानपुर में सेटल हो गए थे। इनका जन्म कहां हुआ था? प्रयागराज, लेकिन इनका क्षेत्र कौन सा रहा था? कानपुर, क्योंकि ये कानपुर में बाद में बस गए थे। कौन सा पत्र निकालते थे? प्रताप। प्रताप, ये आपको ध्यान रखना। प्रताप कौन निकालते थे? गणेश शंकर विद्यार्थी। अच्छा, इसके अलावा ये असहयोग आंदोलन में पार्टिसिपेट हुए थे। असहयोग आंदोलन, असहयोग आंदोलन 1 अगस्त 1920 को शुरू हुआ था और 4 फरवरी 1922 को चौरी चौरा की घटना से आहत होकर 12 फरवरी 1922 को गांधी जी इसको वापस ले लेते हैं। गोविंद बल्लभ पंत, ये आप सब जानते हो, हमारे उत्तर प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री गोविंद बल्लभ पंत। ये काकोरी इंसिडेंट जो हुआ था, इनका केस इन्होंने लड़ा था। काकोरी इंसिडेंट यानी कि काकोरी ट्रेन एक्शन वाला जो हमने बताया था ना, काकोरी ट्रेन एक्शन एचआरए का जो सबसे महत्वपूर्ण काम था, एचआरए हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन। तो काकोरी जो कांड हुआ था या काकोरी इंसिडेंट या काकोरी ट्रेन एक्शन हम इसको बोलते हैं, ट्रेन एक्शन, तो इसका जो केस था वो गोविंद बल्लभ पंत ने लड़ा था।
First chief minister Uttar Pradesh, Uttar Pradesh के पहले मुख्यमंत्री रहे थे, होम मिनिस्टर भी रहे थे, ये ध्यान रखना 1955 से इकसठ तक ये होम मिनिस्टर रहे थे, इससे पहले उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे थे। तो अगर आपसे पूछे कि भाई क्या ये गोविंद बल्लभ पंत के बारे में कौन सी बात सही है, क्योंकि ये बहुत महत्वपूर्ण नाम है, ये उत्तर प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री रहे थे, ये दो बार आपसे पूछा जाएगा दो बार वित्त मंत्री, क्या नाम है, गृह मंत्री रहे थे, तो दो बार नहीं रहे थे, ये दो बार का मतलब लगातार यहाँ पर हैं, तो दो बार का मतलब क्या होगा, इन, इनका टेन्योर हमारा 1955 से इकसठ तक रहा था, तो तीन बार आ जाएगा, लेकिन फिर भी मैं एक बार इसमें नहीं नहीं दो बार ही आ जाएगा, पचपन पाँच, एक बार टेन्योर ये, एक बार ये। ये आपसे ये पूछा जाएगा कि भाई ये कब हमारे देश के गृह मंत्री रहे थे, तो 1955 से इकसठ वाले जो रेंज है यहाँ पर रहे थे। ये आपसे ये पूछा जा सकता है कि ऑप्शन इस तरह के होंगे, वो हमारे देश के वित्त मंत्री रहे थे या कुछ और दे रखा होगा, तो ध्यान रखना ये हमारे देश के गृह मंत्री रहे थे, ठीक है। ऐसे कई बार क्वेश्चन आ जाते हैं। तो हमें गोविंद बल्लभ पंत जी के बारे में दो बातें ध्यान रखनी है। पहली बात तो ये हमारे देश के वित्त मंत्री भी रहे थे, किसके बाद, जो सरदार वल्लभ भाई पटेल थे उनके बाद में यही वित्त मंत्री रहे थे, तो ये बहुत सॉरी गृह मंत्री रहे थे। तो अगर आपसे कोई पूछे कि बताओ सरदार वल्लभ भाई पटेल के बाद में हमारे देश के गृह मंत्री कौन थे, तो गोविंद बल्लभ पंत। ये आपसे पूछा जाता है कि भाई ये बताओ कि दूसरे गृह मंत्री हमारे देश के कौन रहे थे, गोविंद बल्लभ पंत, ठीक है। पहले चीफ मिनिस्टर रहे थे, तो ये आप कर लोगे सॉल्व अगर इतनी बात पता है। चंद्रशेखर तिवारी इनका नाम था, लेकिन उन्होंने आजाद टाइटल लिया। तो चंद्रशेखर आजाद से संबंधित बस बाकी सब तो हम देख ही चुके हैं, बस इतनी बात ध्यान रखना है कि इनका जो जन्म हुआ था ना वो उत्तर प्रदेश में नहीं हुआ था, वो अलीराजपुर में भावरा जगह है, भावरा या भावरा, उसका नाम, उस गांव का नाम चंद्रशेखर आजाद नगर है। अब ये मध्य प्रदेश में इनका जन्म हुआ था। तो चंद्रशेखर आजाद, ठीक है, इनकी मृत्यु कैसे हुई थी ये तो आपको पता है, स्वयं इन्होंने गोली मार ली थी, और उस पार्क का नाम अल्फ्रेड पार्क ना होगा, चंद्रशेखर आजाद पार्क है अब। इसी तरह से जो भावरा गांव है इसका नाम चंद्रशेखर आजाद नगर है, ये ध्यान रखना। तो चंद्रशेखर आजाद नगर कहाँ पर है, मध्य प्रदेश में है। हसरत मोहानी, इनके बारे में तो अक्सर क्वेश्चन आ जाता है भाई। एक तो इनका जन्म उन्नाव जिले में हुआ था, मोहन में, मोहानी, मोहन मोहानी आप समझ रहे हैं इन्हीं के नाम पे। दूसरा, इंकलाब जिंदाबाद का नारा सबसे पहले, ये मैंने आपको बताया था, कुछ बातें ऐसी होती हैं जो अक्सर गलत हो जाती हैं हमसे, जैसे करो या मरो का नारा किसने प्रसिद्ध कराया था, गांधी जी ने, लेकिन नारा दिया किसने था, ये ये यूसुफ मेहर अली ने। भारत छोड़ो आंदोलन किसने चलाया, गांधी जी ने, लेकिन भारत छोड़ो का नारा सबसे पहले दिया किसने था, यूसुफ मेहर अली। तो ऑप्शन में होता है तो वैसे करना। ऐसी हसरत मोहानी अगर ऑप्शन में होता है और पूछा जाता है इंकलाब जिंदाबाद का नारा सबसे पहले किसने दिया था, तो हसरत मोहानी के द्वारा दिया गया था 1921 में। लेकिन इसको किसने पॉपुलर या प्रसिद्ध कराया था, तो भगत सिंह ने। और अगर आपसे पूछे कि भाई सबसे पहले पूर्ण स्वराज की डिमांड अहमदाबाद सेशन में किसके द्वारा की गई, अगर ऑप्शन में हसरत मोहानी होता है तो आपको वही टिक करना है। तो अगर आपसे पूछे कि भाई अहमदाबाद सेशन में कांग्रेस में मांग की गई ना, ये देखो ध्यान देना, सबसे पहले अहमदाबाद सेशन के कांग्रेस में 1921 में इन्होंने पूर्ण स्वराज की मांग की थी, ये आपको ध्यान रखना है। स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है, मैं इसे लेके रहूंगा, ये तिलक ने बोला था, ठीक है। लेकिन कांग्रेस के सेशन में सबसे पहले मांग करने वाले, पूर्ण स्वराज की मांग करने वाले हसरत मोहानी थे। ये दो बातें आपको विशेष रूप से ध्यान रखनी है। महावीर त्यागी, त्यागी, ये जो ढवारसी गांव है मुरादाबाद, वैसे मेरे ख्याल में अब ये है कि मुरादाबाद से हटकर जब नया जिला बना था हमारा अमरोहा, ये देखो अमरोहा में भी हो सकता है गांव, इसको एक बार कंफर्म कर लेना, ठीक है। मुरादाबाद मंडल में तो है, लेकिन ये गांव अमरोहा में हो सकता है, ठीक है, इस पे स्टार बना लो अभी। तो ये किसान आंदोलन, कांग्रेस के अंदर जो किसान आंदोलन थे, कांग्रेस के अंदर किसान आंदोलन जो चला था, उसके इन्होंने किसान आंदोलन का यहाँ पर नेतृत्व किया महावीर त्यागी। मौलाना, ये बड़ा ही महत्वपूर्ण है, देखो मैं फिर बता रहा हूं, इतने सारे नाम हैं, इसमें जो कम महत्वपूर्ण है आप उनको चाहो छोड़ भी सकते हो, ठीक है, लेकिन जो महत्वपूर्ण नाम है उनको किसी भी तरह से नहीं छोड़ना, उन्हीं से ही क्वेश्चन आते हैं, सबसे ज्यादा आते ही उन्हीं से हैं जनरली। तो आपको यहाँ ध्यान रखना है मौलाना मोहम्मद अली। अब आप कहोगे सर आप पढ़ा क्यों रहे हो फिर ये वाले, मैं पढ़ा इसलिए रहा हूँ कि भाई सीधी बात है, कई मतलब आप एक बार इनको देख लोगे तो कई बार ऐसा एक आध क्वेश्चन इत्तेफाक से आ जाए और आपका सही हो जाए तो अच्छी बात है, नहीं तो इनको बहुत विशेष रूप से ध्यान रखने की जरूरत नहीं है, जिनको बोलना उनको ध्यान रखना है। जैसे मौलाना मोहम्मद अली मोस्ट इंपॉर्टेंट नाम है उत्तर प्रदेश से। आपसे मौलाना मोहम्मद अली जौहर, अब अली जौहर विश्वविद्यालय की के नाम से भी आपको पता चल जाएगा जो रामपुर में बनना था, तो ये रामपुर में ही है। ये वास्तव में दोनों अली बंधु, इनका संबंध रामपुर से रहा था, खिलाफत आंदोलन के नेता थे ये, इन्होंने ही गांधी जी को तैयार किया था, ठीक है, अध्यक्षता करने के लिए। तो यहाँ पर main leader of Khilafat movement, खिलाफत आंदोलन के नेता, खिलाफत आंदोलन, तो खिलाफत आंदोलन के नेता रहे थे ये मौलाना मोहम्मद अली जौहर। ये वही अली बंधु हैं जिनका डिस्कशन मैंने खिलाफत आंदोलन के दौरान किया था। One of the founder of Muslim League, Muslim League के फाउंडर भी रहे थे, और ये 1923 में कांग्रेस के प्रेसिडेंट भी रहे थे। 1923 में कांग्रेस के प्रेसिडेंट भी रहे थे। लेकिन 1923 में ये बंगाल में हुआ था अधिवेशन, 1923 में एक विशेष सत्र भी हुआ था जो दिल्ली में हुआ था। उस समय सबसे, मतलब उससे कंफ्यूज नहीं हो जाए इसलिए बता रहा हूं, वो विशेष सत्र था।
सबसे कम उम्र में कांग्रेस की अध्यक्षता करने वाले मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद। मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद 1923 के दिल्ली अधिवेशन में जब उन्होंने अध्यक्षता की थी तो सबसे कम उम्र के या सबसे युवा कांग्रेस अध्यक्ष का उन्हें सम्मान मिल गया। और सबसे ज़्यादा समय तक कांग्रेस के अध्यक्ष रहने वाले भी मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद, ये आपको ध्यान रखना है। कॉमरेड, ये एक बहुत महत्वपूर्ण कॉमरेड आपसे पूछी जा सकती है, कॉमरेड ये किसके द्वारा पत्र निकाला जाता था? कॉमरेड ये अली जौहर, मौलाना मोहम्मद अली जौहर बोलो या मौलाना मोहम्मद अली, ठीक है, दोनों में से कोई भी नाम हो, मौलाना मोहम्मद अली, अली, ये आपको पता होना चाहिए, बहुत महत्वपूर्ण नाम है। कॉमरेड आपसे पूछा जाता है ये किसके द्वारा चला गया था? मौलाना मोहम्मद अली, ठीक है, मौलाना मोहम्मद अली के द्वारा कॉमरेड। मौलाना शौकत अली, ये भी खिलाफत आंदोलन के नेता रहे थे और ये भी कान, ये भी रामपुर से थे, इनको अली बंधु के रूप में जाना जाता था। मुख्तार अहमद अंसारी, इनके बारे में हमने पहले से ही बहुत कुछ बताया है। एक टेलीग्राम पर मैंने क्विज डाल दिया था, कुछ एक आध बच्चे का कमेंट आया था, वो गुस्सा हो गया था इस बात को। देखो जो हकीकत है वो हकीकत है। मुख्तार अहमद अंसारी ने हमारे देश के जो स्वाधीनता संग्राम है उसमें भाग लिया, तो हम उनकी रेस्पेक्ट कर रहे हैं, हम उनको सम्मान की नज़रों से देख रहे हैं। लेकिन अगर आपको लगे कि मुख्तार अंसारी को भी इसी सम्मान से देखो क्योंकि उसके रिश्तेदार या उनके लोगों ने बहुत महान कार्य किए हैं, देखो व्यक्ति पर निर्भर करता है। अगर एक व्यक्ति अपराधी है तो उसको अपराधी नहीं कहेंगे तो क्या कहेंगे बताओ हम, कि उसके भाई ये हैं कि उसके चाचा उप मतलब उसके चाचा जो है वो उपराष्ट्रपति रहे हैं हामिद अंसारी जी, तो हम उनको सम्मान की नज़रों से देख रहे हैं। लेकिन एक अपराधी को अपराधी ही तो कहा जाएगा, और क्या कहा जाएगा बताओ, अपराधी ही तो कहेंगे, ठीक है। तो इसमें कुछ लोग जो दूसरे वे में इसको ले जाते हैं, मेरा कहने का मकसद आप समझ रहे हो कि उस वे में मेरा कभी मकसद नहीं होता है, ना ही मैं मैं तो मतलब बिल्कुल सेकुलर तरीके से चीज़ों को रखता हूँ आपके सामने, और मेरी नेचर भी उसी तरह से मिलती जुलती है। लेकिन आप, और हाँ, अपने धर्म सबको मानने मान सबको ही मानने का अधिकार है, मैं भी अपने धर्म को मानता हूँ, बाकी सब भी मानते हैं, लेकिन इसको दूसरे दर्जे से देखना बंद करो है कि आप पढ़ाई में भी ऐसी चीज़ें निकालोगे तो बताओ कैसे काम चलेगा, मतलब ऐसे नहीं करना, ठीक है। आपको देखना है कि भाई मुख्तार अंसारी जो इनके बाबा थे उनके बारे में जानना है, और जो मुख्तार अंसारी हैं जो अभी अपराधी हैं तो वो अपराधी ही रहेंगे, उनको अपराधी ही बोला जाएगा। तो ये गाजीपुर, इनका जो जन्म स्थान है वो गाजीपुर रहा है। ये प्रेसिडेंट रहे थे कांग्रेस के भी, कांग्रेस के प्रेसिडेंट कब रहे थे ये आपको आइडिया होना चाहिए। 1927 में मद्रास अधिवेशन की अध्यक्षता की थी और मुस्लिम लीग के भी प्रेसिडेंट रहे थे, ये आपको क्लियर होना चाहिए, ठीक है।
अगर हम देखते हैं one of the founder of Jamia Millia Islamia, आपको ये भी पता होना चाहिए जामिया मिलिया इस्लामिया के फाउंडर भी रहे थे। पहले जामिया मिलिया इस्लामिया अलीगढ़ में स्थापित हुई थी उत्तर प्रदेश में, इसलिए आपके लिए महत्वपूर्ण है। बाद में इसको ट्रांसफर दिल्ली में किया गया था, पहले अलीगढ़ में थी, पहले अलीगढ़ में, अब अलीगढ़ में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी है, लेकिन बाद में ये दिल्ली में ट्रांसफर की गई। ठीक है, ये जो हमारा स्वदेशी के लिए आह्वान किया गया था, असहयोग आंदोलन के दौरान स्वदेशी के लिए आह्वान किया गया था, उसी समय ये कई सारी स्थापना हुई थी, उसमें से एक जामिया मिलिया इस्लामिया भी थी। He was the vice chancellor of Jamia from 1928 to 1936, मतलब ये जामिया मिलिया इस्लामिया के वाइस चांसलर भी रहे थे। तो इतनी बात हमें पता होना चाहिए। इसके अलावा मुनीश्वर दत्त उपाध्याय, इनका संबंध प्रतापगढ़ से था, इनको आयरन मैन कहा जाता था, ये महत्वपूर्ण बात है। कांग्रेस, उत्तर प्रदेश कांग्रेस पार्टी, अब देखो ध्यान देना, उत्तर प्रदेश कांग्रेस पार्टी जो है वो, मैं उत्तर प्रदेश की बात कर रहा हूँ, और राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी अलग है। जैसे उत्तर प्रदेश कांग्रेस पार्टी का पहला अधिवेशन 1908 में मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में हुआ था, तो वो उत्तर प्रदेश की बात हो गई ना। राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी से उसका आप वो अलग रखो, वो अलग रखो भाई। राष्ट्रीय जो है हमारा नेशनल सेशन या राष्ट्रीय जो कहते हैं ना अधिवेशन, वो अलग हो गया। तो मुनीश्वर दत्त को हम आयरन मैन बोलते थे। उत्तर प्रदेश कांग्रेस पार्टी का आयरन मैन किसको जा, बोला जाता है? आ, ये बोला जाता है मुनीश्वर दत्त। और वैसे आपको पता है लोह पुरुष हम किसको बोलते हैं? सरदार वल्लभ भाई पटेल को। प्रतापगढ़। मूलमती, भाई ये आपको पता होना चाहिए, राम प्रसाद बिस्मिल जैसे सपूत को इन्होंने जन्म दिया था, तो ये हैं उनकी माता जी। और शाहजहांपुर से इनका संबंध होगा, राम प्रसाद बिस्मिल जी का संबंध उनसे। इन्होंने राम प्रसाद बिस्मिल की जगह उन्होंने बोला मैं अपने दूसरे बेटे को भी चाहती हूँ कि वो भी इसी तरह से देश के रक्षा करते हुए शहीद हो। यानी जो भाव भरा था उसमें एक माँ की बहुत बड़ी भूमिका होती है, ठीक है। तो जो इन्होंने वीर गति प्राप्त की थी या जो उनके अंदर देश के लिए मर मिटने का जो संकल्प लिया गया था, उसमें इनकी बहुत बड़ी भूमिका है मूलमती। रफ़ी अहमद किदवई, ये बाराबंकी से इनका संबंध रहा है। तो रफ़ी अहमद किदवई, इनका संबंध बाराबंकी से है। रफ़ी अहमद, रफ़ीक अहमद या रफ़ी अहमद किदवई अगर आपसे पूछे उत्तर प्रदेश के किस जिले से हैं, बाराबंकी। हिज सोशलिज्म इज, हाँ ये एक महत्वपूर्ण बात है कि इनका जो समाजवाद है उसको इस्लामिक समाजवाद के नाम से जाना जाता है। इनका समाजवाद इस्लामिक समाजवाद के नाम से जाना जाता है। ये पूछ, क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ऐसा नहीं है कि जो क्वेश्चन पूछ लिए गए हैं बस वो ही आते रहेंगे।
तो अगर आपसे पूछे कि इनमें से किसका समाजवाद इस्लामिक समाजवाद के रूप में जाना जाता है, तो इनका नाम याद रखना रफ़ी अहमद किदवई। इनका समाजवाद इस्लामिक समाजवाद के रूप में प्रसिद्ध हुआ। और आपसे पूछा जा सकता है इनका संबंध उत्तर प्रदेश से कहाँ है, बाराबंकी से। या पूछा जा सकता है ये किस प्रदेश से संबंधित रहते, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात, तो ये उत्तर प्रदेश से संबंधित रहते। और ये हमारे देश के पहले कम्युनिकेशन मिनिस्टर, यानी कि जो सूचना मंत्री होते हैं, ठीक है, जो पहले कम्युनिकेशन मिनिस्टर रहे थे। राजा महेंद्र प्रताप, इनके नाम से अलीगढ़ में आपको पता है एक विश्वविद्यालय की स्थापना की गई, ठीक है। अगर आपसे पूछे कि भाई सबसे पहले विदेश में, सबसे पहले विदेश में जो सरकार बनाई थी, पैरेलल गवर्नमेंट बनाई थी, इंडिपेंडेंट गवर्नमेंट बनाई थी, वो कौन थे? राजा महेंद्र प्रताप। ये आपसे पूछा जाता है कि भाई ये बताओ इनके नाम से उत्तर प्रदेश में कहाँ एक यूनिवर्सिटी है, तो अलीगढ़ में इनके नाम से एक विश्वविद्यालय है, अलीगढ़ में एक विश्वविद्यालय इनके नाम से स्थापित किया गया। और अगर आपसे पूछे कि भाई हाथरस, तो हाथरस इनका जन्म स्थान था और ये काबुल चले गए थे 1915 में। 1915 देश की पहली, तभी तो 1915 में इन्होंने बनाई थी। Country's first elected government outside India, देश के बाहर, जैसे सुभाष चंद्र बोस ने बनाई थी, लेकिन पहली पूछा जाए तो इन्होंने बनाई थी। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के लिए इन्होंने बहुत सारी जमीन दान की थी, जो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की जमीन दान की थी वो इनके द्वारा दान की गई थी, राजा महेंद्र प्रताप। पंडित मदन मोहन मालवीय बीएचयू के संस्थापक, प्रयागराज में इनका जन्म हुआ था। इन्होंने मुंडक उपनिषद का जो सेंटेंस है सत्यमेव जयते, भाई आपसे पूछा जा सकता है कि सत्यमेव जयते किससे लिया गया है? सत्यमेव जयते मुंडक उपनिषद से लिया गया है। इसको किसने प्रसिद्ध कराया था? तो ये मदन मोहन मालवीय के द्वारा इसको प्रसिद्धि दिलाई गई थी। सत्यमेव जयते किससे है? मुंडक उपनिषद से है। और इसको किसने प्रसिद्ध कराया था? मदन मोहन मालवीय जी के द्वारा। Become the president of Congress, ये चार बार कांग्रेस के अध्यक्ष रहे थे। कितनी बार? चार बार, चार बार कांग्रेस के अध्यक्ष, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। कब कब रहे थे ये? देखो चार बार रहे थे। एक तो लाहौर सेशन 1909 में हुआ था, दिल्ली 1918 में रहे थे, दिल्ली में 1932 में और कलकत्ता 1933 में, यानी कि 9, 18, 32, 33, ठीक है, 9, 18, 32, 33 में जो अध्यक्षता की थी वो मदन मोहन मालवीय के द्वारा की गई थी। इन्होंने इंडिया ब्राह्मण महासभा उन्नीस सौ उनतालीस में गठित की थी, तो इनके द्वारा भारतीय ब्राह्मण महासभा, भारतीय ब्राह्मण महासभा, अगर आपसे पूछे भारतीय महा ब्राह्मण महासभा की स्थापना किसने की थी? पंडित मदन मोहन मालवीय ने। उसी समय की थी जब सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक बनाया। फॉरवर्ड ब्लॉक क्यों बनाया था ये सब मैं आपको बता चुका हूँ, क्योंकि त्रिपुरी संकट था जहां पर सुभाष चंद्र बोस पट्टाभी सीतारमैया को हरा देते हैं और खुद कांग्रेस के अध्यक्ष निर्वाचित होते हैं, ठीक है, त्रिपुरी संकट में। तो ये उन्नीस सौ उनतालीस से पहले हरिपुरा में भी उन्होंने इलेक्शन जीता था, लेकिन राजेंद्र प्रसाद जी को अध्यक्षता मिलती है क्योंकि गांधी जी के साथ में मतभेद ना हो जाए या कुछ अलग मोड़ ना आ जाए, तो सुभाष चंद्र बोस रिजाइन दे देते हैं कांग्रेस से और फॉरवर्ड ब्लॉक बनाते हैं, ठीक है, उन्नीस सौ उनतालीस में। तो इसी समय आपसे पूछा जाएगा भारतीय ब्राह्मण महासभा की स्थापना किसने की थी? मदन मोहन मालवीय ने। और बीएचयू की स्थापना उन्नीस सौ सोलह में इनके द्वारा की गई थी, तो आप सभी जानते हैं, इनको महामना भी बोला जाता है, महामना। इसके अलावा पुरुषोत्तम दास टंडन, इनका जन्म स्थान प्रयागराज है, प्रयागराज, पहले विधानसभा अध्यक्ष, पहले विधानसभा अध्यक्ष, उत्तर प्रदेश के पहले विधानसभा अध्यक्ष पुरुषोत्तम दास टंडन, इन्हीं के नाम पर ओपन विश्वविद्यालय है, इन्हीं के नाम पर, नाम पर उत्तर प्रदेश का एकमात्र, उत्तर प्रदेश का एकमात्र ओपन विश्वविद्यालय, खुला यानी ओपन, ओपन विश्वविद्यालय इन्हीं के नाम पर है, महर्षि टंडन। इनको महर्षि की उपाधि मिली थी, टाइटल मिला था राजर्षि, राजर्षि, महर्षि नहीं सॉरी, राजर्षि, राजर्षि, ठीक है। और इसके अलावा बाकी आप सम, एक बात और जानते होंगे कि हिंदी को आधिकारिक भाषा बनाने का जो महत्वपूर्ण योगदान रहा है पुरुषोत्तम दास टंडन का है, ठीक है, प्रयागराज से इसका संबंध रहा है। राजेंद्र लाहिड़ी, बाकी तो हम काकोरी कॉन्स्पिरेसी में सब कुछ बता ही चुके हैं, लेकिन एक बात आपको ध्यान रखनी है कि जो दक्षिणेश्वर बॉम्ब कांड हुआ था, दक्षिणेश्वर बॉम्ब, इसमें मुख्य रूप से राजेंद्र लाहिड़ी का नाम था, इनके ऊपर केस चला था। और ये दक्षिणेश्वर मंदिर आप जानते हैं कोलकाता में है, ठीक है, बंगाल में, ठीक है, काली मंदिर है दक्षिणेश्वर मंदिर। तो हैंग्ड इन गोंडा, यहाँ पर इनको गोंडा में फांसी हुई थी, ये तो डिस्कस ऑलरेडी हो चुका है, किसको कहाँ हुई थी मैंने पिछली क्लास में बताया है। राम मनोहर लोहिया, अकबरपुर, अंबेडकर नगर से इनका संबंध है, यानी कि इनका जो जन्म स्थान है वो अंबेडकर नगर जिले में अकबरपुर में है, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। अकबरपुर, ये अकबरपुर है, एक अकबरपुर माटी है, अकबरपुर माटी अलग है, माटी से कानपुर देहात, कानपुर देहात का मुख्यालय माटी है। Founding member of Congress Socialist Party, ये कांग्रेस समाजवाद पार्टी के संस्थापक सदस्य में से एक रहे हैं, जैसे आचार्य नरेंद्र देव हैं ऐसे ये रहे हैं। और जो हमारा भारत छोड़ो आंदोलन में सबसे महत्वपूर्ण बात है, भारत छोड़ो आंदोलन में आंदोलन में इनकी सबसे महत्वपूर्ण भूमिका क्या रही थी? रेडियो प्रसारण को लेकर। भूमिगत गतिविधियों में जो भूमिगत कहते हैं ना अंडरग्राउंड होकर रेडियो प्रसारण करने वाले, एक तो ये थे अरुणा आसिफ अली भी इनसे जुड़ी हुई थी, आपको पता होना चाहिए महिला विंग से, और जेपी भी भूमिगत आंदोलन, जैसे हजारीबाग जेल से फरार होकर कौन भूमिगत आंदोलन में बहुत सक्रिय रहा था और अपनी प्रसिद्धि के चरम पर पहुंचा, तो जयप्रकाश नारायण वो नाम है, ठीक है, ये सब आपको पता होना चाहिए, लोकनायक जयप्रकाश। इन्होंने रामायण मेला अयोध्या में शुरू किया, ठीक है, रामायण मेला इन्हीं के द्वारा शुरू किया गया था, रामायण मेला। ये सारी बातें ध्यान रखना क्योंकि आज लास्ट क्लास है आपके इतिहास वाली, ठीक है। अब अगली क्लास में आपका मैं टेस्ट लेने वाला हूं, आप इसको तैयार करो। टेस्ट जो टेलीग्राम पर देखो सभी बच्चे जो पेड वाले बच्चे हैं, जहाँ पर कोई कोर्स लेते हैं, जैसे मान लो आर ओ ए आर ओ वाला या नेक्स्ट लेवल जी एस या पी सी एस वाला, वो उस वाले ग्रुप में, बाकी सब अपना जो फ्री वाला भी टेलीग्राम है वहाँ जुड़ सकते हैं, लेकिन वो उसमें ज़रूर जुड़ जाए, क्योंकि मैं वहाँ देख रहा हूँ कि अभी जितने बच्चों ने कोर्स लिया है उससे संख्या काफ़ी कम है जो बच्चे टेलीग्राम ग्रुप में जुड़े हुए हैं। तो जो नहीं जुड़े हुए ना, वो आप उनको कॉल करके बोलो, या जो कोई एक क्लास होगी उसमें मैं पिन भी करवाता रहता हूँ मैसेज, जैसे सब लोग जुड़ जाएं, उसमें जुड़ना ज़रूरी है, क्योंकि उसमें नहीं जुड़ोगे तो आपको कुछ इन्फॉर्मेशन मिस हो सकती है। मैं उसमें क्विज भी पूछता रहता हूँ कुछ ना कुछ, ठीक है, जिससे आपको पता चलता रहता है, तो इसलिए उसमें ज़रूर जुड़ें, ये ज़रूरी है काम। मैं आपसे कनेक्ट भी रहता हूँ, उसमें आप कमेंट करके मुझे कुछ बता, जैसे मैंने कुछ डाला नीचे कमेंट में लिख के आप अपने डाउट पूछ सकते हैं, ठीक है, ये काम जरूर किया करो। देखो ऑनलाइन की कुछ सीमाएं भी होती हैं, कुछ बेनिफिट हैं तो कुछ सीमाएं भी होती हैं इसमें, इसी तरह से ही तो आप पूछ सकते हो अपनी चीज़ों को। अगर उसको तरीके से यूज करोगे तो ऑनलाइन एजुकेशन एक बहुत अच्छा काम कर सकती है, तरीके से यूज नहीं करोगे तो आप उसका उतना बेनिफिट नहीं उठा पाओगे। राम प्रसाद बिस्मिल जी के बारे में हमने आपको बताया है, एक मिनट, चलो हिंदी में लिखा हुआ है राम प्रसाद बिस्मिल, तो इनके बारे में आप सब जानते हैं, एचआरए के सदस्य थे। इसके अलावा 1918 में मैनपुरी षड्यंत्र और काकोरी कांड, यानी कि काकोरी ट्रेन एक्शन, यानी काकोरी केस और मैनपुरी दोनों ही षड्यंत्र के केस इन पर चले थे। 19 दिसंबर 1927 को इन्हें गोरखपुर जेल में फांसी हुई थी। किस क्रांतिकारी को किस जेल में हुई थी ये भी आपको याद होना चाहिए, ठीक है। बिस्मिल उपनाम से कविताएं लिखते थे। इनका जन्म शाहजहांपुर में हुआ था। अच्छा, बिस्मिल ही नहीं, ये अज्ञात राम, ये राम के नाम से भी लिखते थे, अज्ञात नाम से भी लिखते थे, राम के नाम से भी लिखते थे और बिस्मिल के नाम से भी लिखते थे। तो बिस्मिल नाम इनका तो तभी पड़ा था, वैसे राम प्रसाद थे इनका नाम। तो वो सेम चीज यहाँ आपको लिखी मिली है इंग्लिश में भी, कोई इसमें नई चीज नहीं है।
स्वामी सहजानंद सरस्वती, इनका संबंध ये महत्वपूर्ण नाम है। बाकी देखो जो कम महत्वपूर्ण है, आप मैं फिर बता रहा हूं उनको याद नहीं भी रहे कोई बात नहीं, लेकिन ये सब महत्वपूर्ण नाम है। स्वामी सहजानंद सरस्वती ये गाजीपुर के थे, उत्तर प्रदेश के। In the beginning only Bihar, सबसे पहले इनका जो एरिया रहा था वो बिहार में ही रहा था, लेकिन बाद में इन्होंने पूरी इंडिया में किसान सभा, जब 1936 में किसान सभा से संबंधित हो गए तो ये पूरे भारत में इनका क्षेत्र हो गया। तो ये स्वामी सहजानंद बहुत महत्वपूर्ण नाम है, ठीक है। किसान सभा, ऑल इंडिया किसान सभा, अखिल भारतीय किसान सभा 1936 में जब इन्होंने बनाई थी तो ये बहुत महत्वपूर्ण नाम हो जाएगा। अखिल भारतीय किसान सभा के संस्थापक कौन थे? स्वामी सहजानंद, ठीक है, 1936 में। विजय सिंह पथिक, तो ये गुठावली, गुठावली बुलंदशहर में ही है। अगर आपसे पूछे विजय सिंह पथिक का जन्म कहाँ रहा है तो ये बुलंदशहर जिले से संबंधित है, गुठावली। इनका जो वास्तविक नाम था वो भूप सिंह गुर्जर था, भूप सिंह गुर्जर इनको बोलते थे, ठीक है। लेकिन ये जो है ना राष्ट्रीय पथिक के रूप में जाने गए, इसलिए इनका नाम विजय सिंह पथिक बोला जाता है। राष्ट्रीय पथिक इनके उपनाम राष्ट्रीय पथिक था। तेज बहादुर सप्रू, इनका जन्म स्थान अलीगढ़ का था और ये बहुत महत्वपूर्ण नाम है क्योंकि इसमें अक्सर ऐसा क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है, इसमें अक्सर आपके क्वेश्चन एग्जाम में आता है। ये कौन सा वाला ग्रुप का लिंक भेजा है, चलो, अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन आता है, वो क्या आता है, सिंपल क्वेश्चन आएगा कि कौन ऐसा था जिसने तीनों ही गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। तो तीनों ही गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने वाले कौन थे? एक तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, अंबेडकर और दूसरे तेज बहादुर सप्रू। दोनों ही नाम आपको ध्यान रखने। इनका संबंध कहां से था? अलीगढ़ से था। तो अगर आपसे कोई पूछे कि बताओ तीनों ही गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने वाले इनमें से कौन थे? तेज बहादुर सप्रू और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। इसके अलावा was a member of Congress but he later join the Liberal Party. पहले तो ये कांग्रेस के सदस्य रहे थे लेकिन बाद में इन्होंने लिबरल पार्टी ज्वाइन कर ली थी, लिबरल पार्टी से जुड़े थे और लिबरल पार्टी के प्रतिनिधि के रूप में ये जाते थे तीनों ही गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने, ठीक है। बाकी सब मैंने आपको बता दिया है। और इन्होंने जो नेहरू रिपोर्ट थी उनको भी प्रिपेयर करने में हेल्प की थी, गांधी इरविन समझौता कराने में भी हेल्प की थी, ठीक है। और ये तीनों ही राउंड टेन जो राउंड टेबल यानी गोलमेज सम्मेलन में उसमें भाग लिया था उन्होंने। इसके अलावा सुचेता कृपलानी, ये आपको पता होना चाहिए, इनका जन्म स्थान हरियाणा का है, ठीक है, हरियाणा। सुचेता कृपलानी जेबी कृपलानी की पत्नी थी।
इनका जन्म स्थान हरियाणा का है। ये पहली हमारे उत्तर प्रदेश की मुख्यमंत्री रही हैं, जो हमारे इंडिपेंडेंस उत्तर प्रदेश है उसकी पहली मुख्यमंत्री। रोशन सिंह सहारन, ये आपको पता ही है शाहजहांपुर के हैं रोशन सिंह, और नैनी जेल में यानी इलाहाबाद प्रयागराज में इनको फांसी दी गई, ठीक है। लक्ष्मी राम, लक्ष्मी रमन आचार्य, लक्ष्मी रमन आचार्य ये आगरा कॉन्स्पिरेसी, जो आगरा षड्यंत्र केस था, इनके ऊपर चला था और ये उत्तर प्रदेश के फाइनेंस मिनिस्टर हुए थे। ये बात ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है खैर, लेकिन लक्ष्मी रमन आचार्य उत्तर प्रदेश से जुड़े थे, इतनी बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। तो ये थे हमारे current affair, sorry current affair नहीं, करंट अफेयर की तो एक दो बातें ही थी। ये हमारा यूपी से संबंधित पार्ट था जो हमने कंप्लीट किया था। अब आप इससे संबंधित जो भी चीज़ें हैं आप अच्छे से रिवाइज करो, ठीक है। अगला आपका जो लेक्चर होगा वो होगा उत्तर प्रदेश एक दृष्टि में, ठीक है। उत्तर प्रदेश एक दृष्टि में ज़्यादातर जो फैक्ट हैं वो यहाँ सिमट जाएंगे उस क्लास में, और इतिहास से संबंधित सारी की सारी बातें मैंने आपको यहाँ कंप्लीट करा दी हैं, चाहे वो प्राचीन इतिहास से संबंधित हो, मध्यकालीन इतिहास से संबंधित हो, आधुनिक भारत से संबंधित हो, उत्तर प्रदेश से संबंधित जो भी कुछ आने की संभावना है वो यहाँ पर एंड हो जाती हैं। अब मैं आपसे, जैसा मैंने बोला था कि मैं एक टेस्ट लूँगा, इसी तरह का मैं आपके सामने एक ऐप में टेस्ट आ जाएगा और वो टेस्ट सबको मिल जाएगा, जो भी किसी ना किसी कोर्स में जुड़ रहे होंगे उन सबको मिल जाएगा। तो उस टेस्ट को अटेम्प्ट करो, बीस पच्चीस क्वेश्चन डालूंगा। अगर आपने वहाँ पर अच्छा स्कोर किया है तो समझ लेना कि आप बहुत बेहतर प्रदर्शन करोगे अपने एग्जाम में, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.